वेलकम गाइस, हमारे चैनल पर नई है टू लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। तेरे इश्क पर जान कुर्बान, भाग दो। मधु तो आगे बढ़ गई पर मीरा अभी भी उसी लड़के को पलट पलट कर देख रही थी। मधु ने जब मीरा को उस लड़के को देखते देखा तो मुस्कुराते हुए उसकी बाह पकड़कर बोली, आगे देखकर चल मीरा, गिर जाएगी। पीछे इतना खूबसूरत नज़ारा हो तो कोई आगे क्यों देखेगा, प्यार कितना हॉट है। उसकी बॉडी तो देख, उसके सिक्स पैक साफ़ नज़र आ रहे हैं। मीरा ने फिर से उस लड़के को देखकर कहा। मधु ने मुँह बनाकर कहा, छी, मंदिर में खड़े होकर इस तरह की बातें कौन करता है? मुझे तो लगता है कि वो इस मंदिर का कोई नया पुजारी है। अगर इतना हॉट पुजारी हो तो मैं तो 24 घंटे मंदिर में ही खड़ी रहूँ। मीरा ने चलते चलते उस लड़के की ओर देखकर कहा। ये सुनकर मधु को हँसी आ गई और उसने मीरा की कलाई पकड़ी और तेज़ी से चलते हुए कहा, मुझे लगता है तेरा यहाँ से जाने का कोई इरादा नहीं है, पर मैं अगर टाइम पर घर नहीं पहुँची तो हमेशा के लिए घर से बाहर कर दी जाऊँगी। मीरा ने कोई जवाब नहीं दिया और मुँह बनाते हुए मधु के साथ चल दी। गर्भगृह से बाहर आकर वो दोनों वहाँ बने बाकी मंदिरों में एक एक करके माथा टेकने लगी। मीरा ने मधु को छेड़ते हुए कहा, वैसे मधु, उस लड़के के साथ तेरी जोड़ी एकदम परफेक्ट रहेगी। ये सुनते ही मधु के कदम मंदिर की सीढ़ियों पर ही रुक गए। उसने गुस्से में कहा, तुझे न कभी कभी पागलपन के दौरे पड़ते हैं, कुछ भी बोलती है। इतना कहकर मधु गुस्से में जाने लगी, पर मीरा ने उसकी बांह पकड़कर कहा, अरे नाराज क्यों हो रही है? मैं तो बस इसलिए कह रही थी कि तू भोलेनाथ की पुजारन और वो पुजारी, क्या जोड़ी रहेगी तुम दोनों की। मधु ने मुस्कुराते हुए मीरा की ओर देखकर कहा, मुझे कोई पुजारी नहीं चाहिए। मुझे वो लड़का तब ज़्यादा अच्छा लगता जब उसने ब्लू जीन्स और वाइट शर्ट पहनी होती, उसकी पर्सनैलिटी को भी सूट करती। ये सुनकर मीरा आँखें खोले उसे घूरने लगी। मधु ने फिर से कहा, मुझे घूरना बंद कर और जल्दी से सारे भगवानों के दर्शन कर ताकि हम जल्दी घर पहुंच सके। इतना कहकर मधु आगे चल दी। मीरा दौड़ती हुई उसके पास आई और उसकी बांह पकड़कर उसे छेड़ते हुए बोली, वैसे मुझे नहीं पता था कि तूने उस लड़के की पर्सनैलिटी पर इतनी जल्दी रिसर्च कर ली है। लगता है तेरा दिल आ गया है उस पर, तभी तूने उसे इतने ध्यान से देखा। कहीं तुझे उससे पहली नज़र में प्यार तो नहीं हो गया? शट अप मीरा, आज तू मेरे हाथ से बहुत मार खाएगी, मधु ने गुस्से में कहा।
उसके इतना कहते ही मीरा हंसते हुए भाग खड़ी हुई। मधु भी उसके पीछे दौड़ने लगी। दोनों मंदिर परिसर में पकड़म पकड़ाई खेलने लगी। तभी मंदिर परिसर में लगे तखत में मधु का दुपट्टा फंस गया। वो अपना दुपट्टा निकालने की कोशिश करने लगी। जब दुपट्टा नहीं निकला तो उसने अपना दुपट्टा जोर से खींचा, जिसकी वजह से उसका बैलेंस बिगड़ गया। दुपट्टा आकर उसके सिर पर गिरा और वो खुद भी गिरने लगी, पर इससे पहले कि वो गिरती उसी लड़के ने आकर उसे अपनी बाहों में पकड़ लिया जो मंदिर में पूजा कर रहा था। मधु का चेहरा ढका हुआ होने की वजह से उस लड़के को मधु का चेहरा ठीक से नजर नहीं आया, पर मधु की आंखें उसे नजर आ रही थी। मधु उस लड़के को साफ साफ देख पा रही थी। मीरा ने जब उन दोनों को ऐसे देखा तो उसकी आंखें खुली की खुली रह गई, क्योंकि मंदिर में पूजा करने वाला लड़का में उसके सामने ब्लू जींस और व्हाइट कलर की शर्ट में मधु को बाहों में लिए खड़ा था। उसने जल्दी से अपने फोन से उनकी पिक्चर क्लिक की। उस लड़के ने गुस्से में मधु को खुद से दूर धकेल दिया और उसे घूरते हुए वहां से चला गया। उसके जाते ही मीरा भागती हुई मधु के पास आकर बोली, मधु, आज कुछ और मांग लेती मेरी जान तो तुझे वो भी मिल जाता। मतलब? मधु ने अपने सिर से दुपट्टा हटाकर हैरानी से पूछा। मीरा ने मुस्कुराते हुए उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, मतलब ये my dear best friend की शायद आपने ध्यान नहीं दिया। उस लड़के ने ब्लू जीन्स और व्हाइट शर्ट पहनी थी। ये सुनकर मधु भी हैरान हो गई और उस रास्ते पर देखने लगी जिस पर वो लड़का गया था। चला गया, मीरा ने मधु का चेहरा देखते हुए कहा। मधु ने तुरंत कहा, तो हम भी चलते हैं। इतना कहकर मधु ने मीरा का हाथ पकड़ा और वहां से बाहर उसी दुकान पर आ गई जहां से उन्होंने प्रसाद लिया था। मीरा ने टोकरी से प्रसाद उठाकर अपने बैग में डाला और दुकानदार को टोकरी वापस दे दी। उसने अपनी सैंडल पहनते हुए मधु से कहा, तू यही रुका, मैं अभी गाड़ी लेकर आती हूँ। मधु ने मुस्कुराते हुए सिर हिला दिया तो मीरा अपनी गाड़ी लेने चली गई। उसके जाते ही मधु मुस्कुराते हुए यहाँ वहाँ देखने लगी। तभी उसकी नज़र उसी लड़के पर पड़ी जिससे वो टकराई थी, जो उससे कुछ कदम की दूरी पर ही खड़ा था। वो लड़का गुस्से में बार बार अपनी घड़ी की ओर देखे जा रहा था, जैसे उसे कहीं पहुंचने की बहुत जल्दी हो। मधु ने उसे देखते हुए मन ही मन कहा, अजीब बंदा है। पहले मुझे गिरने से बचाया और फिर गुस्से में मुझे घूरता हुआ चला गया।
थैंक्स तक बोलने का मौका नहीं दिया। मंदिर में भी नारियल न मिलने पर उसका चेहरा गुस्से में तमतमा रहा था और अभी भी गुस्से में ही है। पता नहीं कभी मुस्कुराता भी है या नहीं, या फिर इसका चेहरा ही ऐसा है। तभी उसने देखा कि उस लड़के के सामने एक ब्लैक कलर की बड़ी सी गाड़ी आकर खड़ी हो गई। वहाँ से गुजर रही हर लड़की की नज़र आकर उस लड़के पर ही रुक रही थी। उस लड़के ने बड़ी अकड़ के साथ अपनी आँखों पर ग्लासेस लगाए और चुटकी बजाकर ड्राइवर को बाहर आने का इशारा किया। व्हाइट कलर की यूनिफॉर्म पहने ड्राइवर बाहर आया। उसके बाहर आते ही उस लड़के ने बहुत टशन के साथ अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोला और गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर बैठकर सीट बेल्ट बांधने लगा। उसने ड्राइवर को पीछे बैठने का इशारा किया। ड्राइवर तुरंत पीछे की सीट पर बैठ गया। ड्राइवर के बैठते ही उस लड़के ने गाड़ी स्टार्ट की और चला गया। मधु उसे जाते देख ही रही थी कि मीरा गाड़ी लिए उसके सामने आकर खड़ी हो गई। मधु ने दूसरी तरफ़ का दरवाज़ा खोला और गाड़ी में बैठ गई। मीरा ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए पूछा, उस लड़के को ढूंढ रही थी। शट अप मीरा, मधु ने सीट बेल्ट बांधते हुए कहा। मीरा मुस्कुराने लगी। मधु ने गुस्से में कहा, उस लड़के का चेहरा देखा था। ऐसा लग रहा था जैसे पैदाइशी खड़ूस हो। पता नहीं उसके घरवाले उसे कैसे झेलते होंगे। और हाँ, तू मुझे तंग कर रही थी इसलिए मैंने बस यूँ ही कह दिया था कि उसे ब्लू जीन्स और वाइट शर्ट पहननी चाहिए थी, पर मुझे नहीं पता था कि उस पल माँ सरस्वती मेरी ज़ुबान पर आकर बैठ जाएगी। मीरा को हँसी आ गई। उसे हँसते देख मधु भी हंसने लगी। इधर गायत्री निवास में घर के नौकर सबके कमरे साफ़ कर रहे थे। गायत्री रोहित के कमरे में खड़ी मुस्कुराते हुए उसकी तस्वीर देख रही थी। उसने तस्वीर देखते हुए कहा, रोहित जल्दी आ जाइए बेटा, अब हमसे और इंतज़ार नहीं होगा। तभी रोहित ने गायत्री को पीछे से पकड़ते हुए कहा, तो आपको इंतज़ार करने के लिए कौन कह रहा है दादी माँ? रोहित की आवाज़ सुनते ही गायत्री ने तुरंत उसकी ओर पलटकर देखा। रोहित को अपनी आँखों के सामने देखकर गायत्री की खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। उसने रोहित की दोनों बाहें पकड़कर उसे ऊपर से नीचे तक देखा और रोते हुए उसे गले लगाकर बोली, रोहित मेरा बच्चा। रोहित ने मुस्कुराते हुए अपनी दादी माँ के आँसू पोंछकर कहा, अब तो मैं आ गया हूँ दादी माँ, इसलिए अब ये रोना बंद करिए और वैसे भी मेरी दादी माँ रोती हुई जरा भी अच्छी नहीं लगती है।
अगर आपको हम रोते हुए अच्छे नहीं लगते तो क्यों नहीं बताया आपने हमें कि आप इंदौर आ चुके हैं? गायत्री ने पूछा। रोहित मुस्कुराते हुए अपनी दादी माँ को पकड़कर बाहर लिविंग रूम में लेकर आया और बोला, हम सब आपको सरप्राइज़ देना चाहते थे, इसलिए आपको कुछ नहीं बताया। वहाँ देखिए। रोहित ने अपनी उंगली से इशारा किया। गायत्री की नज़र अपने बेटे और बहू पड़ी। उन्हें देखकर उनके चेहरे की खुशी और बढ़ गई। उनकी बहू ममता ने अपने कंधे से अपना बैग उतारा और आगे बढ़कर गायत्री के पैर छूकर कहा, कैसी है माँ आप? गायत्री ने ममता के सिर पर हाथ फेर कर कहा, हम ठीक है। बेटा आप कैसी है? ममता कुछ बोल पाती उसके पहले ही गायत्री के बेटे चेतन ने आगे आकर गायत्री को गले लगाकर कहा, माँ, बहुत मिस किया हमने आपको बहुत। गायत्री ने मुस्कुराते हुए कहा, याद तो हमने भी आप सबको बहुत किया। आठ महीने आप सबके बिना रहे हैं। सिर्फ़ हम जानते हैं कि हमने ये दिन आप सबके बिना जैसे गुजारे हैं। ममता ने गायत्री के पास आकर कहा, इसलिए तो हम चाहते थे कि आप भी हमारे साथ चले, पर आप इस घर को छोड़कर कहीं जाना ही नहीं चाहती है। चेतन ने गायत्री को सोफे पर बैठाते हुए कहा, माँ, आप तो जानती हैं न कि मेरा पूरा बिज़नेस लंदन में फैला हुआ है, इसलिए मुझे वहाँ रहना पड़ता है। जब भी मैं यहाँ आता हूँ, आपसे एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप भी हमारे साथ लंदन चलिए, पर आप ये घर छोड़ना ही नहीं चाहती। प्लीज़ माँ, हमारे साथ चलिए, आपकी फ़िक्र लगी रहती है हमें वहाँ। ममता ने भी गायत्री के सामने सोफे पर बैठकर कहा, माँ, आप जानती हैं न कि हम रिद्धिमा और करण की शादी के लिए यहाँ आए हैं। शादी होते ही हमें फिर से लंदन वापस जाना होगा, पर इस बार हम अकेले नहीं जाएँगे, आप भी हमारे साथ चलेगी। गायत्री ने मुस्कुराते हुए कहा, इस बारे में हम बाद में सोचेंगे। इतना लंबा सफ़र करके आए हैं आप सब, थक गए होंगे। इतना कहकर गायत्री ने पास खड़ी सीमा से कहा, सीमा, सबके लिए चाय लेकर आइए और फिर लंच की तैयारी करिए। जी दादी माँ। इतना कहकर सीमा किचन में चली गई। रोहित ने पूरे घर में अपनी नजरें दौड़ाए और फिर काउच पर बैठते हुए बोला, दादी माँ, पिछले छह महीने में मैंने जब जब आपको फोन किया है, मुझे सिर्फ़ एक ही नाम सुनाई दिया है, मधु। आप तो कह रही थी कि वो सुबह सात बजे से रात के दस बजे तक आपके साथ होती है, पर मुझे तो कहीं नजर नहीं आ रही।
गायत्री ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, आज उनका जन्मदिन है, इसलिए हमने ही उन्हें आज छुट्टी दी है। ओह, मतलब जिस लड़की की तारीफ मेरी दादी माँ हमेशा करती रहती है, उससे मिलने के लिए मुझे एक दिन का इंतजार और करना होगा, रोहित ने मुंह बनाकर कहा। गायत्री मुस्कुराने लगी। रोहित काउच से उठा और ऊपर अपने कमरे में जाते हुए बोला, सीमा, प्लीज मेरी चाय मेरे रूम में ले आना। रिद्धिमा नहीं आई? गायत्री ने चेतन से पूछा। ममता ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, माँ, वो अपनी शादी की शॉपिंग के लिए दिल्ली में रुक गई है, जल्दी आ जाएगी। वैसे भी शादी में बहुत कम वक्त रह गया है और सगाई तो एक हफ्ते बाद ही है। इतना कहकर ममता ने चेतन की ओर देखा और कहा, सुनिए जी, आप जरा बलदेव भाई साहब को फोन तो करिए, उन्हें बता तो दीजिए कि हम भी इंदौर आ गए हैं और उनसे ये भी पूछिए कि करण इंदौर में है या फिर अपने बिजनेस के सिलसिले में कहीं बाहर गया है, क्योंकि आपके होने वाले दामाद को बिजनेस के अलावा कुछ नजर नहीं आता। पता चले कि सगाई के दिन भी वो लापता ही रहे। ये सुनकर चेतन और गायत्री को हंसी आ गई। चेतन हंसते हुए बोले, खुराना कंस्ट्रक्शन का एमडी है मेरा होने वाला दामाद। तुम अच्छे से जानती हो कि इंदौर ही नहीं बल्कि इंडिया से बाहर भी उसका बिजनेस फैला हुआ है, इसलिए उसके बस वक्त की बहुत कमी है। तभी सीमा ने चाय की ट्रे लाकर टेबल पर रखी और सबको चाय देने लगी। ममता ने चाय लेते हुए कहा, सही कहा आपने, बहुत बिजी होता है करण, पर अगर इंडिया में होता है तो हर सोमवार को बाबा महाकाल के दरबार में हाजिरी लगाने जरूर पहुंच जाता है और एक आपकी बेटी है जिसे ये तक नहीं पता कि आरती की थाल किस ओर घुमाई जाती है। ये सुनकर गायत्री अपसेट हो गई, पर चेतन हंसने लगे और चाय पीते हुए बोले, शादी के बाद सब कुछ अपने आप सीख जाएगी। गायत्री फिर से सोच में पड़ गई और ममता भी चाय पीने लगी। इधर मीरा गाड़ी ड्राइव कर रही थी और मधु परेशान यही सोच रही थी कि आज वो लीव लेकर मीरा के साथ उज्जैन चली तो गई, पर अगर वो अपनी सैलरी लेकर घर नहीं पहुंची तो उसकी माँ बहुत नाराज होगी। उसे अपने पापा की भी चिंता हो रही थी और अपने भाई की फीस की भी। उसने मन ही मन खुद से कहा, मधु तू अपने जन्मदिन के चक्कर में दादी माँ से तनख्वाह लेना ही भूल गई। फिर से जाएगी तो पता नहीं दादी माँ क्या सोचेंगी। क्या सोच रही है? मीरा ने गाड़ी को बाएं ओर मोड़ते हुए कहा। मधु ने मीरा की ओर देखकर कहा, आज दादी माँ ने बताया कि उनकी फैमिली बहुत जल्द वापस आ रही है।
मैं बस यही सोच रही थी कि उनकी फैमिली के आने के बाद अगर उन्होंने मुझे टाटा बाय बाय कर दिया तो। ये सुनकर मीरा भी सोच में पड़ गई और बोली, मुझे नहीं लगता मधु की दादी माँ तुझे कभी नौकरी से निकालेगी क्योंकि उन्हें बहुत लगाव हो गया है तुझसे। वो तुझे अपनी फैमिली की तरह ही समझने लगी है, इसलिए तू टेंशन लेना छोड़ दे और अगर उन्होंने तुझे नौकरी से निकाल भी दिया तो हम तेरे लिए दूसरी नौकरी ढूंढ लेंगे। ये सुनकर मधु मुस्कुराकर सामने देखा। सामने देखते ही वो चौंक गई। उसने गुस्से में मीरा से कहा, मीरा, चुपचाप गाड़ी मेरे घर की तरफ ले, हम राजबाड़े नहीं जाएंगे। शट अप मधु, मुझे तेरे लिए बर्थडे गिफ्ट्स लेने हैं और वो लिए बिना मैं तुझे तेरे घर ड्रॉप नहीं करूंगी, समझी तू? मीरा ने गाड़ी को दाएं घुमाते हुए कहा। मधु को मीरा पर बहुत गुस्सा आ रहा था पर वो चाहकर भी मीरा से कुछ बोल नहीं पाए और मुंह बनाकर बैठ गई। कुछ देर में दोनों राजबाड़े पहुंच गई। मीरा ने ठीक राजबाड़ा चौक पर अपनी गाड़ी रोकी और मधु से कहा, तू यही रुक, मैं गाड़ी रखकर आती हूँ। मधु ने सिर हिला दिया और मीरा मुस्कुराते हुए गाड़ी लेकर चली गई। राजबाड़े पर आना मधु को भी बहुत पसंद था, इसलिए अपने चारों ओर इतनी सारी चहल पहल देखकर उसके चेहरे पर बड़ी सी मुस्कान आ गई। उसने पलटकर राजबाड़े पर बने महल की ओर देखा, जिसकी वजह से ही उस जगह का नाम राजबाड़ा पड़ा था। महल में मरम्मत का काम चल रहा था और उसे आम जनता के लिए बंद कर दिया गया था। मधु मुंह बनाकर फिर से सामने देखने लगी। उसके सामने से बहुत सी गाड़ियों गुजर रही थी और उसके पास एक लड़का चश्मे और पहियों बेच रहा था। पास ही एक औरत अपने पाँच साल के बच्चे के साथ उसके लिए चश्मा देख रही थी। मधु भी उस लड़के के पास जाकर घड़ियां देखने लगी। उसे एक घड़ी पसंद आई और उसने उस लड़के से पूछा, भैया, ये कितने की है? सात सौ रुपये की, उस लड़के ने जवाब दिया। मधु ने घड़ी वापस रखते हुए कहा, नहीं चाहिए भैया। इतना कहकर मधु वापस अपनी जगह पर आकर खड़ी हो गई और घड़ी वाले के पास खड़े बच्चे को देखकर मुस्कुराने लगी। उस बच्चे की नज़र एक बलून वाले पर पड़ी और वो बच्चा अपनी मां की साड़ी छोड़कर सड़क पर खड़े उस बलून वाले की ओर बढ़ने लगा, पर मधु ने भागकर उस बच्चे को पकड़कर कहा, कहाँ जा रहे हो?
जाओ अपनी मम्मी के पास। बच्चा भागता हुआ अपनी मम्मी के पास वापस चला गया। मधु वही खड़ी उसे देखकर मुस्कुराने लगी। तभी तेज़ी से आ रही एक then मधु को टक्कर मारने ही वाली थी कि एक लड़के ने आकर अपनी दोनों बाहों में मधु को पकड़ा और रास्ते से गुजर रही वेन के नीचे आने से बचा लिया। मधु ने उस लड़के की शर्ट अपने दोनों हाथों से कसकर पकड़ ली। उसका सिर भी उस लड़के के सीने से टिका हुआ था, पर वो लड़का गुस्से में उसे घूर रहा था। उसने गुस्से में मधु की दोनों कलाई पकड़ी और अपनी शर्ट छुड़वाई। मधु ने अभी भी डर के मारे अपनी आँखें बंद की हुई थी और वो लड़का मधु की दोनों हथेलियाँ पकड़े उसे घूर रहा था। उस लड़के ने गुस्से में मधु को खुद से दूर धकेल दिया। मधु ने घबराकर अपनी आँखें खोल ली। सामने वही मंदिर वाला लड़का खड़ा था। उसे देखकर मधु की आँखें खुली की खुली रह गई। वो लड़का मधु को घूरता हुआ मधु की ओर बढ़ने लगा। डर के मारे मधु का दिल जोरों से धड़कने लगा। उसने मधु के पास आकर कहा, अपने पर जाओ और अगली बार अपने माँ बाप से चलना सीख कर ही सड़क पर निकलना, ताकि आगे से मुझे तुम्हें बचाना न पड़े। इतना कहकर वो लड़का जाने लगा। मधु ने उसे जाते देखा तो हैरानी से पूछा, एक्सक्यूज मी। उस लड़के ने गुस्से में पलटकर मधु की ओर देखा और फिर से उसके करीब आकर बोला, मैं जानता हूँ कि तुम वही मंदिर वाली लड़की हो जिसे मंदिर में गिरने से मैंने बचाया था। ये सुनकर मधु ने अपनी आँखें बड़ी बड़ी कर ली और वो एकटक उस लड़के को देखने लगी। लड़के ने मधु से कहा, तुम्हें क्या लगा था कि तुम्हारे चेहरे पर घूंघट होने की वजह से मैंने तुम्हारा चेहरा नहीं देखा? ये सुनते ही मधु ने अपनी नजरें झुका ली। करण खुराना अपने आसपास हो रही हवा की सरसराहट पर भी नजर रखता और तुम तो मुझसे टकराई थी। चेहरे पर घूंघट होने के बाद भी तुम्हारा चेहरा मुझे साफ नजर आ गया था और तुम्हारी ये आँखें तो एक बार जो देख ले, जिंदगी भर न भूले। उस लड़के करण ने मधु को घूरते हुए कहा और फिर वहाँ से जाने लगा। उसके जाते ही मधु ने अपनी नजरें उठाए और उसे देखने लगी। तभी करण के कदम एक बार फिर रुक गए और मधु की धड़कनें और तेज हो गई। करण फिर से पलटा और एक बार फिर से मधु की ओर बढ़ने लगा। वो मधु के पास आया और उसने मधु को घूरते हुए अपना वॉलेट निकालकर उसमें से सौ का नोट निकाला।
मधु घबराई हुई सी उसे ही देख रही थी। करण ने मधु को घूरते हुए उसकी दाई हथेली पकड़ी और उस पर सौ का नोट रखकर मधु की मुट्ठी बंद करते हुए कहा, करण खुराना को किसी का एहसान लेना पसंद नहीं है। महाकाल मंदिर में तुमने मुझे अपनी पूजा का नारियल दिया था। ये उसी एहसान की कीमत है। मधु करण की इस हरकत से हैरान भी हुई और उसे करण पर बहुत गुस्सा भी आया। करण उसे घूरता हुआ जाने लगा। रुकिए, मधु ने गुस्से में कहा। मधु की आवाज़ सुनकर करण के कदम रुक गए, पर करण ने मधु की ओर पलटकर नहीं देखा। मधु करण के ठीक सामने आकर खड़ी हो गई और उसने करने की हथेली पकड़कर उसके हाथ में उसका ही सौ का नोट रखकर उसकी मुट्ठी बंद करते हुए कहा, ये नोट और ये गुरूर दोनों अपने ही पास संभाल कर रखिए मिस्टर करण खुराना, क्योंकि उस वक्त मंदिर में मैंने आपको पूजा का नारियल ये सोचकर नहीं दिया था कि मैं आप पर एहसान कर रही हूँ, बल्कि इसलिए दिया था ताकि आपकी पूजा अधूरी न रह जाए। फिर भी अगर आपको मेरी मदद एहसान लगी तो आप वो एहसान मंदिर में ही उतार चुके थे। मुझे गिरने से बचाकर। इतना कहकर मधु गुस्से में जाने लगी। करण गुस्से में तमतमाया हुआ उसे जाते देख रहा था। मधु कुछ कदम ही चली थी कि अचानक उसके कदम रुक गए और उसने पलटकर करण की ओर देखकर कहा, वैसे मेरी ज़िंदगी इतनी कीमती नहीं थी जिसे बचाने के लिए आपने अपनी कीमती ज़िंदगी खतरे में डाल दी, पर फिर भी मेरी जान बचाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका ये एहसान मैं ज़िंदगी भर नहीं भूलूँगी। आपने मंदिर में भी मुझे गिरने से बचाया, उसके लिए भी thank you. इतना कहकर मधु वापस जाकर फिर से राजबड़े के सामने खड़ी होकर मीरा का वेट करने लगी। करण मधु को गुस्से में घूरता हुआ कुछ दूर खड़ी अपनी गाड़ी के पास पहुँचा। उसने अपनी आँखों पर ग्लासेस लगाए और फिर से पलटकर मधु को घूरा। मधु भी गुस्से में उसे ही देख रही थी। करण ने गाड़ी का डोर खोला और गाड़ी में बैठकर गाड़ी स्टार्ट की। करण मधु के बहुत नजदीक से अपनी गाड़ी लेकर निकल गया। उसके जाते ही मधु ने गहरी सांस ली और खुद से कहा, बाप रे! एक पल के लिए मुझे ऐसा लगा जैसे कोई तूफान मेरे बहुत नजदीक से गुजरा। इतना गुस्सा और उससे भी ज्यादा पैसों का इतना गुरूर। इतना कहकर मधु ने ऊपर आसमान की ओर देखा और कहा, भोलेनाथ, मुझे इस तूफान से बचाने के लिए thank you, पर उस लड़की पर जरूर दया करना जो इनके साथ अपनी सारी जिंदगी बिताएगी। किस पर दया करना? मीरा ने आकर पूछा। मधु ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया और गुस्से में उससे पूछा, कहाँ चली गई थी?
मैं कितनी देर से तेरा इंतजार कर रही हूँ। मीरा ने मुस्कुराते हुए मधु की बांह पकड़ी और राजबड़े के पास की सड़क से चोर बाजार की ओर चलते हुए बोली, जब मैं गाड़ी पार्क करने गई थी तो वही पास एक शोरूम पर मुझे एक बहुत खूबसूरत सी ड्रेस दिखाई दी। उसे खरीद कर गाड़ी में रखकर आई हूँ। तभी चलते चलते मीरा की नज़र मधु के कानों पर गई और उसने हैरानी से पूछा, मधु, तेरा एक झुमका कहाँ है? मधु ने तुरंत अपने दोनों कानों पर हाथ रखा। उसके बाएँ कान में झुमका नहीं था। उसे कुछ देर पहले हुआ हादसा याद आया जब करण ने उसे बचाया था। मीरा ने फिर से कहा, लगता है कहीं गिर गया। तुझे पता भी है कि अभी यहाँ मेरे साथ क्या हुआ? मधु ने चोर बाजार के अंदर आते हुए पूछा तो मीरा ने मुस्कुराते हुए पूछा, क्या हुआ है मधु? मधु उसे सब बताने ही जा रही है कि अचानक उसकी नज़र चोर बाजार में लगी ढेर सारी दुकानों पर पड़ी और उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई। उसे मुस्कुराता देख मीरा बहुत खुश हुई और फिर से बोली, चल चल कर सस्ती सुंदर शॉपिंग करते हैं जैसी तुझे पसंद है। मधु हंस दी और दोनों चोर बाजार की सकड़ी सी गली के अंदर घुसी, जहां गली में दोनों ओर कुछ लोग सामान लेकर जमीन पर ही बैठे थे तो कुछ लोगों ने दुकानें लगाई हुई थी। भीड़ इतनी थी कि अगर पीछे से एक धक्का लगा तो इंसान गली के दूसरे छोर से सीधे बर्तन बाजार पहुंच जाए, पर वहां इतनी कम जगह में भी जरूरत का हर सामान मिल रहा था। कपड़े, जूते, चप्पल, कॉस्मेटिक का सामान, झुमके, चूड़ियां और भी न जाने क्या क्या। मधु और मीरा हर दुकान पर रुककर कुछ न कुछ देख रही थी, पर मधु के पास ज्यादा पैसे नहीं थे, इसलिए वो अपनी पसंद की चीजें देख तो रही थी पर उसे ये कहकर वापस नीचे रख देती कि आगे देखते हैं। पर मीरा उसकी बचपन की दोस्त थी, उसे बहुत अच्छे से पता था कि मधु को क्या पसंद है, इसलिए वो उसकी पसंद की चीजें लिए जा रही थी। उस छोटे से बाजार में दो घंटे कैसे बीत गए मधु को पता ही नहीं चला। दोनों ढेर सारा सामान हाथों में लिए चोर बाजार से बाहर आई। बाहर आते ही मधु ने मीरा से कहा, मीरा, अब अगर हम यहाँ आ ही गए तो चलकर यहाँ की कचौरी भी खा लेते हैं ना। मीरा ने मुंह बनाकर कहा, पर अगर हमें देर हो गई तो तेरी माँ तुझे बहुत डांटेगी। मधु ने मासूमियत से मुस्कुराते हुए कहा, यहाँ की कचौरी खाकर ही अपना पेट भर लूंगी तो माँ की डांट का असर भी थोड़ा कम हो जाएगा। ये सुनकर मीरा को बहुत जोर की हंसी आ गई और मधु को भी। चल, मीरा ने मधु की हथेली पकड़ी और दोनों इमामबाड़े के सामने से निकलकर कचौरी की दुकान की ओर जाने लगी। मीरा ने चलते हुए कहा, यहाँ आकर हम बिना कचौरी खाए कभी गए हैं जो आज जाएंगे।
कचौरी भी खाएँगे और तेरे फेवरेट गोलगप्पे भी और आइसक्रीम भी। दोनों हंसने लगी। वेलकम गाइस, हमारे चैनल पर नई है टू लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें ताकि आगे की स्टोरी आप लोगों के बीच अपलोड कर सको।